हेलो फ्रेंड्स, तो आज मैं आ गई हूँ आप सभी के लिए बहुत ही ज़्यादा टेस्टी पालक और चिकन की रेसिपी लेकर के। तो आप सोच रहे होंगे पालक और चिकन, हाँ हाँ मैं आपके लिए पालक और चिकन की रेसिपी लेकर आई हूँ जो खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्ट लगती है। पता है आप सभी को, मैंने भी नहीं फर्स्ट टाइम ट्राई करी थी, तो आप भी इसको ज़रूर ट्राई करना। और कमेंट सेक्शन में बताना बिल्कुल मत भूलना कि आपको ये कैसी लगी। और चैनल पर पहली बार आए हो तो प्लीज़ से प्लीज़ सब्सक्राइब करें और बेल आइकन प्रेस कर दें ताकि आगे आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन आप तक पहुँच जाए।
स्वागत है आप सभी का Swati ki DESI RASOI में। तो फिर देर किस बात की है, बनाना स्टार्ट करते हैं।
तो आज की रेसिपी बनाने के लिए मैंने पहले से ही आधा भगोना पानी गर्म होने के लिए रख दिया है। तो चलिएगा अब हम इसके अंदर पालक डाल देते हैं। तो पालक को मैंने धो लिया है और मैंने आधा किलो पालक का यूज़ किया है, जिसको मैंने अच्छी तरीके से उसको बिल्कुल देख कर, ताकि इसमें कीड़े ना हो, अच्छी तरीके से मैंने इसको देख लिया था और इसको डाल दिया है। चार से पाँच मैंने इसके अंदर हरी मिर्च डाल दी है। अब एक चम्मच नमक डाल देंगे इसके अंदर। तो चलिएगा अब इसको अच्छी तरीके से दबा देंगे इसके अंदर। तो हमें इसे ज़्यादा देर के लिए नहीं पकाना है, बस तीन से चार मिनट के लिए हमें इसको पकाना है ताकि अच्छी तरीके से ये कुक हो जाए। तो चलिएगा चार से पाँच मिनट बाद मैंने देखा है तो पालक जो है अच्छी तरीके से पक गया है। तो चलिएगा हम इसको निकाल लेंगे स्ट्रेनर की सहायता से और इसको ठंडे पानी में डाल देंगे और इसको अच्छी तरीके से पीस लेंगे। तो मैंने ये कुछ खड़े मसाले ले लिए हैं, तेज़पत्ता ले लिए हैं तीन से चार, दो से तीन डंडियाँ ले ली हैं, चार से पाँच लौंग, चार से पाँच ही काली मिर्च लेकर दो करछी तेल में मैंने डाल दिया है। तो मैंने अभी अदरक और लहसुन का पेस्ट लिया है, एक कटोरी से थोड़ा कम है ये। तो चलिएगा अब, अब इसको बिल्कुल गोल्डन ब्राउन होने तक हम इसको भून लेंगे। तो मैंने इसमें दोनों इलायची का यूज़ किया है, हरी वाली इलायची का भी यूज़ किया और काली वाली इलायची का भी यूज़ किया है। तो आप भी इस तरीके से दोनों इलायची का यूज़ करें, अगर दोनों ना है तो एक तो ज़रूर होनी चाहिए। तो चलिएगा वो भुन चुका है। मैंने आधा चम्मच हल्दी पाउडर और एक चम्मच मैंने इसके अंदर कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर और आधा चम्मच मैंने इसके अंदर जो रेगुलर हमारी मिर्च होती है वो, और एक चम्मच धनिया पाउडर और आधा चम्मच ही मैंने इसके अंदर नमक का यूज़ किया है। तो चलिएगा मसालों को भून लेंगे अच्छी तरीके से इसी में। तो चलिएगा अब ये मैंने चार से पाँच टमाटर की प्यूरी बना के रखी थी, आप चाहें तो टमाटर को वैसे भी डाल सकते हैं। तो मैंने ये तीन प्याज को काट के रखा था, तो प्याज को आज मैंने भूना नहीं है, मैं डायरेक्टली इसके अंदर डाल रही हूँ। आप यकीन मानिएगा, आप ये सोच रहे होंगे कि प्याज कच्ची लगेगी, तो प्याज बिल्कुल भी कच्ची नहीं लगेगी, प्याज अच्छी तरीके से भुन जाएगी मसालों के अंदर। कि हम इसको इसको काफ़ी तरीके काफ़ी देर तक हमें इसको भूनना है। तो चलिएगा एक चम्मच मैं घर का ही मसाला डाल देती हूँ पिसा हुआ। तो ये गरम मसाला है जो नॉर्मली हम घर में पीसते हैं, मैंने अच्छी तरीके से इसको पीस के रख रखा था। तो चलिएगा लिड ढक के फिर से पका लेते हैं जब तक तेल बिल्कुल सेपरेट नहीं हो जाता है मसालों से। तो चलिएगा चेक कर लेते हैं तीन से चार मिनट बाद तेल जो बिल्कुल सेपरेट हो चुका है मसालों से। आप देख ही सकते हैं कि प्याज तो बिल्कुल नज़र ही नहीं आ रही है जो हमने कच्ची प्याज इसके अंदर डाल दी थी, तो बिल्कुल भी नहीं लगेगा कि आपने इसके अंदर कच्ची प्याज का यूज़ किया है। तो मैंने इसके अंदर एक किलो चिकन का यूज़ किया है, इसको मैंने अच्छी तरीके से वॉश कर लिया। तो चलिएगा अब चला देते हैं इसको हम।
तो आज हम चिकन को कम से कम 10 से 15 मिनट के लिए बहुत ही अच्छी तरीके से मसाले के अंदर कुक करेंगे, क्योंकि आप जितना अच्छी तरीके से मसाले के अंदर चिकन को पकाएंगे आपका चिकन भी बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बन के तैयार होगा। क्योंकि हमने चिकन को मैरिनेट नहीं किया है तो इसलिए हमें इसको इस टाइम पर अच्छी तरीके से फ्राई करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो देखिएगा मैं अब आप इस तरीके से चलाती रहूँगी और मैंने इसको चलाते हुए ही पकाया है। बस पाँच से सात मिनट के लिए मैंने इसको ढक के रखा था, बाकी टाइम पर मैंने इसको अच्छी तरीके से पका के ही चलाया है, एकदम से चला चलाते इसको सारा पकाया है मैंने। अगर आपको मेरी वीडियोस अच्छी लगती हो तो प्लीज़ प्लीज़ सब्सक्राइब कर लेना और बेल आइकन प्रेस कर देना ताकि आगे आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन आप तक पहुंच जाएँ। तो चलिएगा अब लिड ढक के मैंने इसको पका लिया है पाँच से सात मिनट के लिए। तो देखिएगा चिकन ने थोड़ा सा पानी रिलीज़ कर दिया है और ऑयल जो है बिल्कुल सरफेस पे आ गया है। तो चलिएगा फिर से इसको चला देते हैं। तो इसको पल चला हमें मेरे को इसको पकाते पकाते कम से कम दस से पंद्रह मिनट हो गए हैं। तो चलिएगा मैं देख लेती हूँ कि अच्छी तरीके से ये पक गया है नहीं पक गया है। तो थोड़ा सा मैं इसको और चलाऊँगी। इसी तरीके से मैं अब इसको तीन से चार मिनट के लिए मैं फिर से चलाती रहूँगी। तो देखिएगा तीन से चार मिनट हो गए हैं चलाते चलाते। अब ये मैंने जो पालक पीस के रखा था अब मैंने इसके अंदर ये डाल दिया है। तो देखिएगा पालक का जो एक्स्ट्रा बचा था ना कटोरे में लगा हुआ, मैंने इसके अंदर थोड़ा सा पानी डाल के इसके अंदर डाल दिया है। और आप पालक का कलर देख ही सकते हैं कि बिल्कुल ग्रीन है। तो ग्रीन इसका इसलिए बरकरार है कलर क्योंकि मैंने इसको डायरेक्टली गर्म पानी से निकाल के ठंडे पानी में डाल दिया था और तभी मैंने इसको पीसा है एकदम ठंडे पानी में डाल के, क्योंकि इसकी जो मतलब प्रोसेस होती है ना कुक होने की वो रुक जाती है ठंडे पानी में डालते ही और इसका कलर बिल्कुल बरकरार रहता है। तो चलिएगा मैं अब इसको चला दूँगी अच्छी तरीके से। लिड ढक के अब हम इसको पाँच से छः मिनट के लिए पकाएंगे क्योंकि ज़्यादा देर के लिए हमें नहीं पकाना है इसको। तो चलिएगा पाँच से छः मिनट बाद हम देखते हैं। तो देखिएगा पाँच से छः मिनट हो गए हैं तो आप देख ही सकते हैं कि तेल भी बिल्कुल ऑयल जो है बिल्कुल सरफेस पे आ गया है, ऊपर इसकी सतह पर आ गया है। तो ये देखिए मानिएगा ये खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी लगता है। तो आप भी अपने घर पर इसे एक बार ज़रूर ट्राई करना बनाकर। आपने चिकन कोरमा तो बहुत खाया होगा, आपने काली मिर्च चिकन खाया होगा, चिकन चंगेज़ी खाया होगा, पर इस चिकन को बनाकर देखना ये यकीन मानिएगा वाकई में बहुत ज़्यादा टेस्टी बन के तैयार होता है। तो आप इसकी शक्ल से देख ही सकते हैं कितना ज़्यादा टेस्टी बन के तैयार हुआ होगा ये। तो जितना टेस्टी है खाने में देखने में लग रहा है उतना ज़्यादा खाने में भी है। तो आप इसे रुमाली रोटी के साथ, चावल के साथ या घर में जो नॉर्मली रोटी बनती है उसके साथ भी खा सकते हैं। तो चलिएगा फिर मैं आपसे मिलूंगी नेक्स्ट वीडियो में, जब तक के लिए बाय।